गले की फास बनेगी मददगार एक बार फिर खिलेगा कमल 2019 में होगी मोधी की जीत नमस्कार मैं हूँ कविता अब इसे पिया मोधी की किस्मत कहें या फिर तकदीर का खेल सरकार के सामने मूबाई खड़ी चुनोतियां भी पिया मोधी के लिए तुरुप का वो एक का बनती जा रही है जिसके बलबुते पिया मोधी एक बार फिर देश में कमल खिला सकते हैं कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों ने जहां मोधी सरकार की नींद उड़ा रखी थी समय नहीं लगता हाले में कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट क्या आई पेट्रोल और डीजल के दाम भी पहले के मुकाबले ज्यादा तो नहीं लेकिन कुछ कम हुए अक्टूबर के महीने में कच्चा ते 46 डॉलर प्रती बेरल के 4 सालों के उच्चस तर पर था जो की अब गिर कर 65 से 37 डॉलर प्रती बेरल पहुँच चुका है वहीं अब विशिश यग्यों की माने तो कच्चे तेल की कीमत गिरने का सलसिला जारी रह सकता है अमेरिकी राश्पती ट्रॉम द्वारा ओपेक पर उतपादन बढ़ाने का दबाव फिर इराक से भारत समेट 8 देशों को इरान से तेल आयात की छूट और ऐसे में अगर आने वाले वक्त में कच्च तेल और भी सस्ता हो जाता है तो इससे रुपे पर दबाव घटेगा और डॉलर के मुकाबले मजभूत होगा पेट्रो डीजल के दाम घटेंगे तो महंगाई पर भी काबू पाय जा सकता है तो देखा आपने पेट्रो डीजल की बढ़ती कीमते जहां कुछ उत पहले मोधी सरकार की गले की हट्टी बनी गुई थी अब 2019 चुनाव जीतने में मददगार भी बन सकती है ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि अब की बार मोधी सरकार दूबारा हो सकती है देशो दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हमारे साथ